आज हम लोग पढ़ेंगे person क्या पढ़ेंगे person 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 का मतलब का होता है पूरुस पर्शन का मतलब का होता है पूरुस आज हम लोग क्या पढ़ेंगे पर्शन क्या पढ़ेंगे पर्शन पर्शन का मतलब का होता है पूरुस पूरुस तीन परकार होते है पर्थम पूरुस मध्यम पूरुस अन्य पूरुस ठीक है उत्तम पूरुस मध्यम पूरुस पुरुष कितने परकारक होते हैं तीन गर्ण कर उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष अन्य पुरुष पुरुष कितने होते हैं गर्ण कर उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष अन्य पुरुष लिखेंगे there are there are three three kinds three kinds of person there are three kinds of person इसका मतलब का हुआ पूरुष तिन परकार को होते हैं नमबर एक में first person first person first person तेकिए जैसे कि हम आप लोगों बताया है पूरुष तीन होते हैं कितना बताया है तीन कौन कौन उत्तम पूरुष मध्यम पूरुष अन्य पूरुष उसी तरह से इंग्लिश में there are three kinds of person नमबर वन first person first person यानि कि बोलने वाले को बोलने वाले को first first person बोलने वाले को first person कारते हैं बोलने वाले को first person कारते हैं जैसे जैसे I, V तेके बोलने वाले को क्या करते हैं first person जो बोलता है वाक में जो बोलने का कार्य करता है वहीं क्या क्या लाता है फर्स परसन तो बोलने का काम हम करेंगे तो हम करेंगे तो दो रूपों में करेंगे या तो एक बचन में करेंगे और नहीं तो बहुत बचन में एक बचन में तो मैं आप बहुत बचन में हम लोग और एक बचन में तो हम मैं आप बहुत बोलने वाला ही क्या लाता है फास्ट परस्ट का लाता है ключ के इसा सेकेंट परसथों कि आ सुने वाले को को सेकेंट मैं और फजा चेंट परशन में दोड़े को सुनने वाले को को second second person सुनने वाले को second person काते है सुनने वाले को second person काते है जैसे जैसे you यू देखिए बोलने वाले को काते है first person सुनने वाले को काते है second person हम बोलते है हम बोलते हैं तो हम क्या हो गए हम बोलते हैं तो हम क्या हो गए फर्स पर्सन हम बोलते हैं तो कौन सुनते हैं आप लोग कौन सुनते हैं आप लोग तो आप लोग क्या हो गए सेकेंड पर्सन क्या बोल लिख रहे हैं सुनने वाले को सेकेंड पर्सन करते हैं हम जो बोलते हैं बोलने वाला फर्ट पर्शन, सुनने वाला सेकेंड पर्शन, बोलने वाला फर्ट पर्शन, सुनने वाला सेकेंड पर्शन, जिसरा है क्या? थार्ड नमबर में है थार्ड पर्शन, थार्ड पर्शन, थार्ड पर्शन, जिसके बारे में कहा जाए, जिसके बारे में कहा जाए उसे थार्ट परसन कहते है जैसे जैसे वे लोके बारे में कहांगे ईट्टीसी है तेकी नज एंचे eight day ता सब क्या है थारट पर सलन है हम फिर एक्वास समझ लिजे हम जिसे माल लेते कोलते हैं राम एक अच्छा लगा है यहां पर थोड़ा दिप लिए यहां से इस वाक पर से समझ लिए राम is a good boy good boy राम एक अच्छा लोगा है क्या हुआ राम इस बात को कौन कह रहे है हम कह रहे है क्या राम इस बात को कौन कह रहे है हम कह रहे है तो हम क्या हो गए किसे से कह रहे है आप लोग से कह रहे है बने हम जो बोल रहे हैं आप लोगों ने सुना आप लोगों ने सुना आप लोगों ने सुना तो आप लोग क्या हो गए आप लोग क्या हो गए क्यों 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 कि आप लोग सुन रहे हैं सुनने का काम करते हैं और किसके बारे में कह रहे हैं कौन अच्छा लगा है राम के बारे में कह रहे हैं तो राम क्या हो जयगा थाज बॉलने वाला फर्स्ट परस्ट का आपाल आता है सुने वाला सेकेंड फर्सट का आपाल आता है और जिसके बारे में कहा जाये वा थाज बॉल दिकात्ट आज हम लोग पढ़ेंगे पर्सन क्या पढ़ेंगे पर्सन P-E-R-S-O-N क्या पढ़ती इसको? पर्सन क्या पढ़ते हैं? पर्सन पर्सन का मतलब का होता है? पूरुस पर्सन का मतलब का होता है? पूरुस आज हम लोग क्या पढ़ेंगे पर्शन क्या पढ़ेंगे पर्शन का मतलब का होता है पूरुष पूरुष तीन परकार कोते हैं पर्थम पूरुष मध्यम पूरुष अन्य पूरुष ठीक है उत्तम पूरुष मध्यम पूरुष अन्य पूरुष पूरुष कितने परकार कोत पद्यम पूरूश, अन्य पूरूश, लिखेंगे, there are, there are three, three kinds, three kinds of person, there are three kinds of person, इसका मतलब का हुआ, पूरूश तिन परकार को होते हैं, number एक में, first person, first person, first person, जैसे कि हम आप लोगों बताया है, पूरूश तीन होते हैं, कितना पताया है, तीन, कॉन-कॉन, उत्तम पूरूश, मध्यम पूरूश, अन्य पूरूश, उसी तरह से, English में, there are three kinds of person, number one, first person, first person, यानि कि क्या, बोलने वाले को, बोलने वाले को, first person, बोलने वाले को first person कारते हैं, बोलने वाले को first person कारते हैं, जैसे, जैसे, I, V, तीके, बोलने वाले को क्या कारते हैं, first person, जो बोलता है वाक में जो बोलने का कार करता है वहीं का कालाता है फ़र्ष परसन तो बोलने का काम हम करेंगे तो हम करेंगे तो दो रूप में करेंगे या तो एक बचन में करेंगे आने तो बहुत बचन में एक बचन में तो मैं आप बहुत बचन में तो हम लोग और एक बचन में तो हम मैं आप बहुत सारे लोग बोलें के तो क्या हो जाएगा वी वी मिन्स हम सभी लोग बोलते हैं बोलने वाला ही क्या कालाता है फार्स परसा कालाता है दो नंबर में क्या होता है सेकेंड सेकेंड परसन सुनने वाले को सुनने वाले को को सेकेंड सेकेंड परसन जैसे यू यू देखें बोलने वाले को क्या कालते हैं फार्स परसन सुनने वाले को क्या क्या कलते हैं हम बोलते हैं तो हम क्या हो गया है हम बोलते हैं तो हम क्या हो गए फर्स पर्सन हम बोलते हैं तो कौन सुनते हैं आप लोग कौन सुनते हैं आप लोग तो आप लोग क्या हो गए सेकेंड पर्सन क्या बोल लिखे हैं सुनने वाले को सेकेंड पर्सन करते हैं हम जो बोलते हैं, बोलने वाला फर्ट पर्सन, सुनने वाला सेकेंड पर्सन, बोलने वाला फर्ट पर्सन, सुनने वाला सेकेंड पर्सन, तिसरा है क्या, थार्ड नमबर में है, थार्ड पर्सन, थार्ड पर्सन, थार्ड पर्सन, जिसके बारे में कहा जाए, जिसके बारे में कहा जाए उसे थार्ट परसन कहते है जैसे जैसे ही, सी, इट, दे, जा इस सब क्या है? थार्ट परसन है हम फिर एक बार समझ लिजे हम जैसे माल लेते कहते हैं राम एक अच्छा लगा है यहाँ पर थोड़ा दे लिए यहां से इस वाक पर समझ लिए राम is a good boy यह राम एक अच्छा लायका है क्या हुआ? राम is a good boy इस बात को कौन कह रहे हैं? हम कह रहे हैं क्या रामी जी गुड़ वाई इसे कौन कह रहे हैं हम कह रहे हैं तो हम क्या हो गए फार्स परसन किससे कह रहे हैं आप लोग से कह रहे हैं मने हम जो बोल रहे हैं आप लोग न सुन रहे हैं तो हम ने कहा रामी जी गुड़ वाई किसने सुना आप लोगों ने आ पना आप लोग क्या होत जाए संदी कुर सरी के स्वाइड का रहा है धनल Swिष कि यानि कि बोलने वाला फर्स्ट पर्सन काल आता है, सुनने वाला सेकंड पर्सन काल आता है और जिसके बारे में कहा जाए वो फर्ट पर्सन काल आता है खोड़ो दिकत ठीक